हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel goal to success में। फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को भी ज़रूर subscribe कर लें। चैनल का नाम है गोल टू सक्सेस एंड आप अगर 2020 वाला नेट या जेआरएफ का एग्ज़ाम देने वाले हैं तो इस चैनल के साथ जुड़कर आप यहाँ से स्टडी कर सकते हैं। First paper के अलावा सेकंड पेपर Sociology के लिए यहाँ पर आपको काफ़ी मदद मिलेगी। इसके अलावा यानी नेट एग्ज़ाम के अलावा अगर आप पीजीटी, सेट या फिर हायर एजुकेशन से जुड़ा हुआ एग्ज़ाम Sociology से देने वाले हैं तो उसके लिए भी आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। बात करें videos की तो इन सभी से जुड़े हुए videos आपको चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। सभी का अलग-अलग फोल्डर बना हुआ है तो आपको किसी भी तरीके की कोई भी परेशानी नहीं होगी। आज हम लोग बात करने वाले हैं फ्रेंड्स जलवायु परिवर्तन सम्मेलन से रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनके बारे में बात करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और ये आपके first paper and second paper Sociology में जो यूनिट है एनवायरनमेंट से रिलेटेड उसके लिए इंपॉर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र का जो सम्मेलन है कॉप 21 आयोजित हुआ था। यानी जलवायु परिवर्तन पर जो संयुक्त राष्ट्र का सम्मेलन कॉप 21 है ये कहाँ आयोजित हुआ था? मॉस्को, पेरिस, बर्लिन में या फिर टोक्यो में। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर की अगर हम बात करें जो कॉप 21 वाला जो सम्मेलन था जो कि जलवायु परिवर्तन पर था संयुक्त राष्ट्र का, वो कहाँ पर हुआ था? पेरिस में हुआ था। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा। ठीक है, अगर हम बात करें कब से कब तक चला था तो यह 30 नवंबर से आपका 12 दिसंबर तक, ठीक है, 30 नवंबर से 12 दिसंबर तक ये चला था। और ये हुआ कहाँ था? जो फ्रांस है उसकी जो राजधानी है पेरिस में यह हुआ था। तो आपको ये बात याद रखनी है। फर्स्ट क्वेश्चन का यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं, सेकंड क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन हरित जलवायु कोष जीसीएफ के लिए सही नहीं है? ठीक है, तो यहाँ पर देख लीजिए कौन सा इसमें से कथन है जो कि जलवायु कोष, जलवायु कोष जीसीएफ के लिए सही नहीं है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें, पहला जो है ऑप्शन ए, इसकी स्थापना डरबन में आयोजित जलवायु परिवर्तन सभा में हुई थी। ठीक है, जलवायु कोष की जो स्थापना है यह डरबन में आयोजित हुई थी। ठीक है, ये यह ऑप्शन बी है, यह विकासशील देशों में कार्यक्रम और नीतियों का समर्थन करेगा। ऑप्शन सी है, विकसित देश इसके लिए कोष प्रदान करेंगे। या फिर ऑप्शन डी है कि यह जो कोष है वह वर्ष दो, वर्ष 2014 से कार्य करना प्रारंभ करेगा। यहाँ पर 2014 आपको करना है। ठीक है, यहाँ पर ज़ीरो ऐड कर लीजिएगा, ये यहाँ पर गलत हो गया है। ठीक है, ये 2014 है। ठीक है, <clears throat> तो ये जो कोष है जलवायु कोष वह 2014 से कार्य करना प्रारंभ करेगा। तो बताना है इसमें कौन सा जो है जलवायु कोष है उसके लिए यहाँ पर कथन सही नहीं है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा, यानी इसकी जो स्थापना है वह डरबन में आयोजित जलवायु परिवर्तन सभा में हुई थी, ये यहाँ पर गलत है। बाकी के तीन ऑप्शन यानी ऑप्शन बी जल, यह विकासशील देशों में कार्यक्रम और नीतियों का समर्थन करेगा, यानी जो आपका हरित जलवायु कोष है यह विकासशील देशों के द्वारा जो कार्यक्रम नीतियाँ चलाई जाएंगी उसका ये समर्थन करेगा, विकसित देश इसके लिए कोष देंगे और यह कोष जो है हरित जलवायु कोष 2014 से कार्य करना प्रारंभ करेगा। ये तीनों सही हैं। अब बात करें जो संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन 2010 का था, ठीक है, कब का था? 2010 का, जिसको कॉप सिक्सटीन बोलते हैं। ये हुआ कहाँ था? मैक्सिको के कानकुन में हुआ था। कहाँ हुआ था? मैक्सिको के कानकन में, कानकुन में हुआ था, ठीक है। 29 नवंबर से 10 दिसंबर के बीच चला था, ठीक है, उनतीस नवंबर से 10 दिसंबर के बीच तक। कानकुन जो सम्मेलन है उसमें एक क्या हुआ था कि हम एक हरित जलवायु कोष की क्या करेंगे, स्थापना करेंगे। और इसके लिए क्या कहेंगे, करेंगे जो विकसित राष्ट्र हैं यानी डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, ये क्या करेंगे 2020 तक क्या करेंगी, प्रति वर्ष 2020 तक विकसित राष्ट्र क्या करेंगे, प्रति वर्ष 100 बिलियन डॉलर जो है देंगे, ताकि जो विकासशील राष्ट्र है ये जलवायु परिवर्तन से के समक्ष जो आने वाली चुनौती चुनौतियाँ होती हैं उनसे ये उनका ये समाधान करें, उनसे ये निपट सके, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो ऑप्शन ए है यहाँ पर ये गलत है, सेकंड का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। आगे थर्ड क्वेश्चन देखते हैं, संयुक्त राष्ट्र जलवायु कार्यवाही, ठीक है, संयुक्त राष्ट्र जलवायु कार्यवाही सम्मेलन 2019 का आयोजन निम्न में से किस शहर में किया गया? पेरिस, जिनेवा, दोहा या फिर न्यूयॉर्क। तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, न्यूयॉर्क हो जाएगा, यानी जो 2019 का हुआ था ना जलवायु संयुक्त राष्ट्र जलवायु कार्रवाई सम्मेलन, यह आपका न्यूयॉर्क में हुआ था, ठीक है। कहाँ हुआ था? न्यूयॉर्क में। 23 सितंबर 2019, ये आपका 23 सितंबर 2019 को जो संयुक्त राष्ट्र जलवायु कार्रवाई शिखर सम्मेलन हुआ था उसका आयोजन हुआ था यूएसए के न्यूयॉर्क में, ठीक है, यूएसए के न्यूयॉर्क में। तो यहाँ पर थर्ड का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा यहाँ पर राइट आंसर। फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं, क्योटो प्रोटोकॉल निम्न में से संबंधित है। हम्म? जो क्योटो प्रोटोकॉल है किससे संबंधित है? वायु प्रदूषण से, ग्रीन हाउस गैस से, जलवायु परिवर्तन से या फिर जल प्रदूषण से। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, जलवायु परिवर्तन से, ऑप्शन सी हो जाएगा। क्योटो प्रोटोकॉल किससे संबंधित है? जलवायु परिवर्तन से। अच्छा, जो क्योटो प्रोटोकॉल जलवायु परिवर्तन से संबंधित ये क्या है? अंतर्राष्ट्रीय समझौता है। यह क्या है? अंतर्राष्ट्रीय समझौता है, ठीक है, जो किससे जुड़ा हुआ है? United Nation Framework Convention ऑन क्लाइमेट चेंज से जुड़ा हुआ है। ये ग्रीन हाउस गैसों के निकास को जो है कम करने से संबंधित है, ठीक है, ना कि केवल ग्रीन हाउस गैस, यानी जो ग्रीन हाउस गैसेस हैं उनके निकास को कम करने से संबंधित है, ना केवल ग्रीन हाउस गैस से, ठीक है। तो इस वजह से यह हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा, जलवायु परिवर्तन हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा फोर्थ क्वेश्चन का। नेक्स्ट है फिफ्थ क्वेश्चन दे, देखते हैं, क्योटो प्रोटोकॉल संबंधित है वायु प्रदूषण से, जलवायु परिवर्तन से, ओजोन संरक्षण संरक्षण से या फिर आर्द्र भूमि संरक्षण से। तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, फिफ्थ का राइट आंसर जलवायु परिवर्तन से हो जाएगा, अभी आप लोगों को बताया गया, ठीक है। क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। सिक्स्थ क्वेश्चन देखते हैं, कथन है और बताना है जो क्योटो उपसंधि हुई थी वो वर्ष 2005 में लागू हुई। सेकंड है क्योटो उपसंधि मुख्यतः ओजोन परत की दृढ़ता से संबंध रखती है। थर्ड है मीथेन कार्बन डाइऑक्साइड की तुलना में जो ग्रीन हाउस गैस है उसके रूप में अधिक हानिकारक है। तो यहाँ पर बताना है कौन सा कथन सही है। तो सिक्स की यहाँ पर बात करें आपका क्या होगा, ऑप्शन बी हो जाएगा, फर्स्ट एंड थर्ड यहाँ पर राइट आंसर हो जाएंगे। यानी आपका जो क्योटो संधि है 2005 में लागू हुई थी ये सही है। एंड थर्ड की बात करें तो जो मीथेन कार्बन डाइऑक्साइड है इसकी तुलना में ग्रीन हाउस गैस के रूप में यह अधिक हानिकारक होती है। सिक्स का यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन थ्री हो जाए, यहाँ पर ऑप्शन बी हो जाएगा, यानी फर्स्ट एंड थर्ड जो है कथन वो यहाँ पर सही है, ठीक है, फर्स्ट एंड थर्ड यहाँ पर सही है। आगे देखते हैं सेवन क्वेश्चन, 1997 में, ठीक है, 1997 में विश्व पर्यावरण सम्मेलन आयोजित किया गया था। कहाँ आयोजित किया गया था? रियो डी जेनेरो में, नैरोबी में, क्योटो में या फिर न्यूयॉर्क में। तो यहाँ क्या हो जाएगा, क्योटो में हुआ था, ठीक है। ऑप्शन सी यहाँ पर सेवन का राइट आंसर हो जाएगा। जो हमारा 1997 वाला विश्व पर्यावरण सम्मेलन है यह जापान के क्योटो शहर में आयोजित हुआ था, ठीक है। और इसी सम्मेलन में क्योटो जो प्रोटोकॉल है उसको अपनाया गया था, ठीक है। इसी सम्मेलन में यानी 1997 में जो विश्व पर्यावरण सम्मेलन हुआ था ना, कहाँ हुआ था? जापान की जो क्योटो शहर है वहाँ पर आयोजित हुआ था। इसी सम्मेलन में क्योटो प्रोटोकॉल को भी अपनाया गया था, जो कब से लागू हुआ? 16 फरवरी, ठीक है, 16 फरवरी 2005 से यह लागू होता है क्योटो प्रोटोकॉल, ठीक है। तो ये आपको बातें याद रखनी है, आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। सेवन का यहाँ पर राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, एट्थ क्वेश्चन है, कथन वाला है आपका, ठीक है, क्या है आपका? कथन वाला है।
पहला जो कथन है क्योटो प्रोटोकॉल सन 2005 से प्रभावी हुआ। सेकंड है क्योटो प्रोटोकॉल मुख्य रूप से ग्रीन ग्रीन हाउस गैसों के निकास को कम करने से संबंधित है। थर्ड है मीथेन की तुलना में carbon dioxide green house gas के रूप में पाँच गुना अधिक प्रभावी होती है। ठीक है, तो यहाँ पर आपको बताना है क्या सही है। तो यहाँ पर आपका फर्स्ट और जो सेकंड है वो सही हो जाएगा, यानी ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अभी आप लोगों को बताया गया क्योटो प्रोटोकॉल 2005 से प्रभावी होता है। सेकंड क्या हो जाएगा, जो ये क्योटो प्रोटोकॉल है मुख्य रूप से ग्रीन हाउस गैसों के निकास को कम करने से संबंधित है। तो यहाँ पर एट्थ का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। नाइन्थ देखते हैं, जो कार्टाजेना है, ठीक है, कार्टाजेना प्रोटोकॉल है, यह किससे संबंध रखता है? जैव सुरक्षा समझौते से, प्रदूषण से, ओजोन से, या फिर ओजोन संरक्षण से, ठीक है, ओजोन संरक्षण से, या फिर जलवायु परिवर्तन से। तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, जैव सुरक्षा समझौते से यह संबंध रखता है। ठीक है, कार्टाजेना प्रोटोकॉल क्या है, अंतर्राष्ट्रीय संधि है और इसका जो संबंध है यह जैव सुरक्षा समझौते से है। इसको एक्सेप्ट कब किया गया था, बात करें तो यह ट्वेंटी नाइन जनवरी टू थाउजेंड में, ठीक है, उनतीस जनवरी 2000 को इसे स्वीकार किया गया था। लागू कब किया गया था इसे आपको याद रखना है, 11 सितंबर 2003 से इसे लागू किया गया था। ठीक है, 11 सितंबर 2003 से इसे लागू किया गया था और स्वीकार कब किया गया था, 29 जनवरी 2000 को इसे स्वीकार किया गया था। और ये क्या है, एक अंतर्राष्ट्रीय संधि है, इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। नाइन्थ का यहाँ पर ए राइट आंसर है। टेंथ देख लेते हैं, मानव गति गतिविधियों को, ठीक है, मानव गतिविधियों को प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष आलंबन, एक सेकेंड, हम्म टेंथ क्वेश्चन क्या है, मानव गतिविधियों को प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष आलंबन प्रदान करने में उत्पन्न ग्रीन हाउस गैसों की कुल मात्रा को क्या कहते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड सूचकांक, कार्बन पदचिन्ह, कार्बन पृथक्करण या फिर कार्बन अवशोषण। तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, कार्बन पदचिन्ह हो जाएगा। क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर यहाँ पर, ऑप्शन बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा, कार्बन पद चिन्ह हो जाएगा। ठीक है, क्या हो जाएगा, कार्बन पद चिन्ह हो जाएगा। भारत मानव गतिविधियों को प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष आलंबन प्रदान करने में जो ग्रीन हाउस गैस उत्पन्न जो ग्रीन हाउस गैसों की कुल मात्रा को हम क्या कहेंगे, कार्बन पद चिन्ह कहेंगे। कार्बन डाइऑक्साइड प्रमुख ग्रीन हाउस गैस है, ये आपको याद रखना है। और इसके अंतर्गत अगर हम कार्बन ग्रीन हाउस गैसों के अंदर हम बात करें तो मीथेन आपका हो जाएगा, जलवाष्प हो जाएगा, नाइट्रस ऑक्साइड हो जाएगा, क्लोरोफ्लोरोकार्बन हो जाएंगे। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है कुछ, तो आपको ये याद रखना है, पेपर में अक्सर पूछा जाता है। तो यहाँ पर आपका टेंथ का क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पर राइट आंसर।
तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर ये आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर भी ज़रूर करिएगा। Thank you.